आप देख रहे हैं 24 Yes News भगवान श्री राम की खणाओं रखकर अयोधिया का शासन संभाला उसी तरह से आने वाले चार महीने के लिए मैं दिल्ली सरकार चलाओंगी भगवान श्री राम ने अपने पिताजी द्वारा दिये गए एक वचन को निभाने के लिए 14 साल का वनवास स्विकार किया इसी ल जिन्दगी हम सबके लिए मर्यादा और मैतिक्ता की कि मिसाल बिल्कुल उसी तरह अरविंद केज्डिवाल जी इस देश की राजनीती में मर्यादा और मैतिकता की है मिसाल कायंकि अ पिछली दो साल से भारतिये जन्टा पाटी ने अरविंद केजडिय वाज जी पर कीचण चालने में कोई भी कसर नहीं छोई उन पर जूटे मुकदमें लगाए उनको गिरफतार किया उनको छे महीने तक जेल में रखा जब अर्विंद केजरीवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी तो उन्होंने कहा कि अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी एक लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने कहा कि मैं तब तक मुख्यमंत्री की इस कुरसी पे नहीं बैठूंगा जब तक दिल्ली के लोग उनकी इमानदारी पर भरोसा नहीं दिखाते हैं और उन्होंने मुख्यमंत्री पज से इस्तीफा दे दिये लेकिन दिल्ली के मुख्य मुख्य मंत्री की कुरसी ये कुरसी अर्विन केजरिवाल जी की है मुझे पूरा भरोसा है कि फरवरी में चार महीने में जो आने वाले चुनाव हैं दिल्ली के लोग अपने प्यार के साथ अपने आशिरवाद के साथ अपने भरोसे के साथ फिर से अर्विन केजरिवाल जी क मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बठाएंगे तब तक ये कुर्सी इसी कमरे में रहेगी अर्विन के इजडिवाजी का इंतसार करेगी धन्यवाद